आज की वीडियो में जनेंगे इनसभी के 20 अंतर क्या है, किस समय इनसभी का यूज क्या साता है, कैसे क्या साता है, कम्प्लेट यूज हम लोग समझेंगे, तो सबसे बले हम लोग वह compartir हैं कैसे क्या साता है, और कब करते हैं। दोनों का मतलब समय पर ही होता है लेकिन किस सिचुएसन में किसे यूज़ करते है। तो गाईस पहला कन्दिशन तो यह हैं आपका、 कि इन टाइम का आप यूज़ करते हैं, ड्यूरेशन ऑफस्टाइम के लिए, कि कोई काम समय पर होगा, लेकिन उसका पिर ये चायम है कि वो समय पर होगा वो आ सकता है लेकिन यह पर यह है कि आपका on time आप उस समय उसकरते हैं जब कि आपका exact time हो अगर आप एक मिनट भी लेट हो गए तो वहां पर आपको punishment मिल सकता है या फिर उससे आप दुखी हो सकते हैं या फिर जो भी काम आ आप नहीं पहुँषे इड मेंस आपको वहां पर train मिस हो गया इड मेंस आप बोल सकते हैं कि आपका exact समय पर काम नहीं हुआ या पिर आप बोल सकते हैं कि आपका meeting था किसी भी समय पर suppose 6 बज़े और आप से बज़े नहीं पहुँषे लेट करके पहुषे आप exact time पर नहीं पहुषे वहां पर आप नहीं कह सकते हैं on time आप वहां पर कहेंगे in time समय पर तो पहुषे लकिन meeting पहले स्टार्ट हो सुखे थी इस पगार से इसका कुछ सैंस है तो सलिए को इस example के माधियम से समझते हैं example इस पगार से राहूल कल समय पर आएगा एड मेंस राहूल विल कम in time tomorrow in time से मतलब है कि वो कल आएगा कल वो duration of time है पूरा दिन duration of time है इसे आप समझ सकते हैं ऐसे तो आपका एक point of time करता है tomorrow लेकिन आप यहां पर समझ सकते हैं कि पूरे दिन आने की संभावना है इस पर से exact time वो नहीं है आप in time के use करेंगे meeting समय पर शुरू होगी the meeting will be started on time meeting सब भी start होते हैं वो समय पर होती है समय पहले schedule बनाए साता है कि आपका 10 बजे 9 बजे 12 बजे इस पर से meeting सुरू होगा वो आपका exact time पर होता है तिहां पर आप on time के use करेंगे ऐसे तो आपको अगर जंदली मिनिंग की बाते करें इसका मिनिंग आपका एक ही होता है एक दुसरे जगापर आप use कर सकते हैं लेकिन अगर difference आना है तो difference आपका यह होता है ऐसे आप समझे एक्जक time means on time और अगर आप उससे लेट हो गए या पिर आप उससे पहले आए हैं आप उसका duration of time में हो जगाए exact time means no बज़े हैं तो 9 बज़े का 9 बज़े 10 बज़े तो 10 बज़े exact time होता है इसे बगार से मैं समय पर उड़ता हूँ तो I get up in time आप बोलेंगे तोकि on time आप नहीं बोल सकते क्योंकि कभी कभी late भी हो सकता है कभी कभी हम पहले भी उड़ साते ह आप obviously आप यहाँ पर in time के यूज़ करेंगे इसे बगार से पिरिया रोज समय पर school जाती है पिरिया goes to school on time आपको यहाँ पर बोलना है on time आपको इसलिए बोलना है क्योंकि school का time होता है 9.30 तो आप 9.30 में ही जाते हैं आप late नहीं जाते हैं अगर आप late हो जाते हैं आप वह पर in time बोलेंगे it means आप exact time पर वहाँ पर नहीं परूशते हैं तो इस ऐसे बगार से आप आगे समझते हैं आगे आपका है by six o'clock और है दूसरा आपका at six o'clock दोनों का तो हिंदी मता होता है शे बज़े लेकिन मेंटर यह हैं कि इसके भी difference क्या है तो difference आपका इस पगार से ह कि बाइ six o'clock त अब आप बोलते हैं जब आप बोलते हैं च्छे बज़े तक की जवाब पाते करते तो उसमें आप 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 बाइक यूज और जब आप तक की साथ यूज करें उसमें आप बाइक कर थे एकजांपल इस से पगार से होगा कि रहूल छे बज़े तक याएग तक यहांपा आया हुआ है आप आलेंगे बाई शिक्स ओक्लॉक इसी बिखार से हम लोग से टक इस्टेशन पहुस गए इडमेंस वी रीज ड़िख्ड ड़ेशन बाई 6 o'clock 6 बजे तक तक यहां पर आब रहा है ता आप यहां पर यूज कर सकते हैं by 6 o'clock इस बाद से टाइम आप sense भी कर सकते हैं इस बाद से वह हो 6 बजे उड़ती हैं c gets up at 6 o'clock अगर आप यहां पर exact time की बात एकरते हैं वो 6 बजे से कभी लेट नहीं होते एक्सक्ट टाइम पर वो उड़ती है आप यहां पर एड करें आदरवाइस आप बोल सकते हैं कि वो छे बज़े तक उड़ते हैं तो आप यहां पर यूज़ करें अगर आप तक बोलेंगे तो फिर आप लगाना लगाईए या फिर अगर आप एक्सक्ट टाइम बोल सकते हैं कि तुम मिने पास छे बज़े आ सकते हैं यह एक्सक्ट टाइम पर छे बज़े का छे बज़े तो फिर आप यहां पर एड करेंगे इस पार से कुछ डिफरेंस था obviously इसके भी कोई difference अधिकतर होता नहीं लेकिन अगर difference की बात करें यह difference आपका था जो कि आप समझते हैं आगे समझते हैं आगे आपका at school या फिर आपका in school दोनों का मतला होता है school में difference कै यह difference आज की वीडियो में हम लोग समझ पा रहे हैं इन इसकूल का आप यूज सब करेंगे जब आप बाते अलक्सिस की करेंगे वो आप समझे लेकिन पहले समझे at school की at school बताता आपका location इसकूल जो है आपका क्या है एक पलेस है कोई भी पलेस आपका इससे market आप बोलते हैं इसकूल बोलते हैं या फिर कोई भी city का नाम लेते हैं वो आपका पलेस कराता है अब समझे जो पलेस है आप पलेस में हैं तो आप वहाँ पर क्या लगाते हैं एड का यूज करेंगे सब आप location की बाते करेंगे जिससे कि आप हॉस्पीटल में location इस बार से market location इस बार साप location की जब बात करेंगे तो आप add का उज करेंगे और अगर आप बताएंगे inside आप उसके अंदर हैं, जैसे कि आप इसकूल हैं, तो इसकूल के अंदर हैं, तो आप उसका लोकेसा नहीं बताए, बलकि आप उसके अंदर हैं, उससे में हैं, तो आप उहां पर इन का यूज़ करेंगे, यह तुर आप पहला डिफरेंस, और दुसा डिफरेंस यह है, कि अग अगर आपका कोई भी city, कोई भी सहर, कोई भी अस्थान अगर छोटा है, तो आप उसके लिए add का यूश करते हैं, और अगर आपका city, कोई भी अस्थान आपका बड़ा है, आप इन का यूश करते हैं, यह तो रहा आपका difference, तो चलिए कुछ example लेते हैं, इसे मैं school में हूँ, I am in school, रहूल बजार में हैं, रहूल is at market, इसे बार से तुम hospital में काम करते हो, you work in the hospital, इसे बार से हम लोग कोई सिंग में पढ़ते हैं, we are study at the कोई सिंग, जब आपका add का use क्या गया है, आप समझाते हैं वहापर location की बाते हुई है, और जब इन का use हुआ है, एडमेंस आप उस चीजों के अंदर है, इस स्कूल में, मैं स्कूल के अंदर हूँ, इसी बार से मैं hospital में काम करता हूँ, इस पर साप समझ सकते हैं, और अगर दूसरी डिफरेंस तो यहापर आप समझाते हैं, आपका कोई भी अस्थान अगर बड़ा है, तो कोई भी city आपका बड़ा है, आप इन use cases होता है, तो at use case, इसी बार से use की असाता है, आगे आप समझ सकते हैं, sit-in और sit-on, इन दूनों के भी इस के difference है, इसका मतलब होता है, बैठना में बैठना आप समझते हैं, लेकिन difference होता किया है, गाईस, अगर आप sit-in बोलते है, it means में बैठना, लेकिन किस में ब City, बैढ़ते हैं इस आपके पास एक टेयर है, आपा三 साइट से घरा हुराता है, और बिस में आप बैटते हैं, यह आपका हाथ, रखने वाले होते हैं, पेसे से भी हैं आपका तीन साइट से घरा हुआ है, एडमेंस, आप सब्सकर्षाजिते हैं, और अगर आप sit on का बात करेंगे, इससे suppose कि आपके पास एक table है, तो table पर आप table के उपर बैठते हैं, it means आप sit on का यूज़ करेंगे, आपके आप समझे हैं, जिससे कि आपका table हो गया, आपका कोई bed हो गया, इसे बार से जो भी आपका sit on लगाएंगे, बांके जगों पर इससे कि आपके sit on बैठे हुए हैं, it means sit in का यूज़ करें, जिससे कि राहूल टेबल पर बैठा है, it means राहूल is sitting on the table, आप on इसे लगाए टेबल घिरा हुआ नहीं, जिससे कि आम उसके अंदर है, वो आपका simply सिधार आता है, आपका brain हो गया, table हो गया, इससे आपका क्या होता है, आप उसके उपर बैठते हैं, इस पार से आप समसकते हैं, आगे तुम कूरसी पर बैठे थे, you are sitting in the chair, आपके कूरसी जब राता है आपका वो तीन साइड से घिरा हुआ राता है, इससे बार से मैं आपने कमरे में बैठा हूँ, I am sitting in my room, आपके रूम सो है, रूम आपका सारो साइड से घिरा हुआ है, और गेठ है, इससे बार से आप समसते हैं, get in और versus get on, इसका भी मता होता है क्या मैं बैठना, लेकिन य होता, get in का इस जबाब करते हैं, इसका मतलब यह है कि in small place, it means आपर छोटे अस्थान की बाते होती है, जब आप कहें पर ट्रांसपोर्ट की बाते करते हैं, travel की बाते करते हैं, इससे आपका car, auto, आपर छोटे जोटे जोटे गारियां होती है, वह पर उसमें जगह कम होती है बैटते हैं आपके उसमें अधिक जगह नहीं रहा पाती है, आप समझते हैं, तो उसमें पर आप पर चल्प करेंगे, समसें आपका बड़ा जगह आता है, जिसे ट्रेन, अपर पूरा पेक नहीं हो जाता है, उसमें कई साले हैं even, शॉक्न慰शा करेंगा, यह फिर भी एक क्योंकि बड़े होते हैं और बस में भी नहीं होता बस में भी जगह बस आते हैं और प्लेन प्लेन में भी जगह होते हैं बहुत समझ सकते हैं कि कार और ओटो में क्या होता है कि इसमें क्या होता है जिसे आप टैक्सी भी बोलते हैं इसमें यह होते हैं कि आपको बैठने के ब आपने के करीब हो साते हैं लेकिन बस ट्रेन प्लैन इसा में ऐसा खुछ नहीं होते हैं समझ सकते इसमें जगाब बड़े होते हैं एक संपल देखे जिसके राहूल को कल मैंने कार में बैठते हुए देखा इट मेंस आइसा राहूल गेटिंग इन दा कार यस्टरडे इसी बा आप यहां पर समझ सकते हैं क्योंकि इस जगा बड़े किये बाते हो रही है सुमन बस में अभी बैठा है सुमन इस गेटिंग ऑन दा बस नाओ यह फिर राइट नाओ इस पार से संदेश को आप इसलिए बना सकते हैं आग इसी बार से हैं गाइस गेट आउट वरसेस गेट आप इसका मतलब होता है आपका उतरना होता है उतरने के सेंस में करते हैं गेट आउट मेस निकलना भी होता था यहां पर निकलना का कोई मतलब यहां पर नहीं है get out means उतरना भी होता है get off मतलब भी उतरना होता है लेकिन किसी वहां से उतरने के लिए आप यूज़ करते हैं तो समल यह कुछ example जिसे कि get out के use आप तब करेंगे सब आप car या auto या taxi से उतरते हैं उसमें आप get out के उसके जब आप train बस प्लैन इस सब से उतरते हैं बड़े गारियों से उतरते हैं बड़े आपका सो वहान होते हैं उससे उतरते हैं आप वहां पर get off का यूज़ करेंगे example देखे जिसे कि रहूल कल ट्रेन से उतरा रहूल got off the train yesterday इसे बार से मैं कल कार से उतरा I got out the car yesterday इसे बार से auto से जल्दी उतरो get out the auto या फिर get out the taxi इस पर सा आप यूज़ कर सकते हैं बहुत ही easy way में रहूल कल बस से उतरेगा रहूल will get off the bus tomorrow इस पर से Sunday सा अपसली कई सरे बना सकते हैं इस इस बगार से आगे आपका accept versus accept दोनों को pronounce हम एकी तरह से करते हैं दोनों के meaning अलग अलग होते हैं अलग सेंस में यूज़ किया जाते हैं परला आपका accept जो उसका मतलब होता है स्विकार करना और accept जो हैं इसका मतलब होता है आपका के सिवाई को छोड़कर एकसांपल देखे सबसे लिए समझते हैं accept means स्विकार करना और accept means के सिवाई एकसांपल इस पहार से होगा कि रहूल रवी का निमंत्रन स्विकार नहीं किया स्विकार करना और दूसरा एकसांपल देखे रहूल अंग्रेजी के सिवाई कई सारी भासाएं जानता हैं मतलब कि रहूल अंग्रेजी के सिवाई अंग्रेजी को सोड़कर सब कई सारी वर्साईंस आनता है तो sentence बनेगा रहूल नोज मैनी लंगवेजिस accept English it means अंग्रेजी के सिवाए अंग्रेजी को सोड़ कर इस पर से बोल सकते हैं आप sense कर सकते हैं एक हिंदे के सिवाए मराठी के समय गुजाती के सिवाए इस आप sense कर सकते हैं मैं तुम्हारे सिवाए तुम्हारे घर में सभी को सानता हूं तुम्हारे सिवाए तुम्हे सोड़ कर आप सहत यहाँ पर एट का भी उस कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर इस स्मॉल प्लेस की बाते हो रही है एट के उस भी आप कर सकते हैं इसे बगार से का इस आगे आपका लूज वर्सिस लोज आप समझेगा इसका कैसे बना जाता है आप समझेगा एक इसका मतलब होता है लूज इसका मतलब होता है धिला करना या फिर धिला समझेबते हैं या पर इसका मतलब होता है आपका खोना लॉस बोलता है ना आप खोना इसे बार से देखे समझेगा क्या आप केसे इसका यूज़ करते हैं ग्सम्बल इस पौर्च होगा रिरसी थोड़ा धिला करो मतलब क्या loose the rope a bit a bit means थोड़ा इसी बार से अपना belt धिला करो means lose your belt इस पौर्च बोलते हैं आप आगे हैं मैंने अपना phone कर खो दिया it means I lost my phone yesterday कि अब बनाते हैं राहूल यह भाइख Kona नहीं साथ है राहूल डस नॉट वांट ओल लूज यह फिर लोज बोलते हैं दिस वैक इस पार से की सानदेश्स आप इसली बना सकते हैं आगे हैं आपका एसूर वर्स एंसूर यही दोनों का जो मतलब है दोनों का मतलब होता है भरो भरुसा दिलाना के सेंस में जहाँ पर की आपका गारंटी नहीं है hundred percent true नहीं है, वहाँ पर आप use करते हैं assure का, और जहाँ पर ensure मतलब होता है बरुसा दिलाना, लेकिं यहाँ पर है hundred percent guarantee होता है, assure की जूब जहाँ पर use की जाते है, it虫 हां hundred percent guarantee है, वो भरोसा जो दिलाता है, भरोसा जो दिला रहा है, it means वो काम 100% है, इस पार से आप समझ सकते हैं, एस समझ सकते हैं, मैं तुम्हें भरोसा दिलाता हूँ, कि राहूल यहां काम पूरा कर देगा, समझेगा sentence मन रहा है, I assure you that Rahul will complete this work, it means हो सकता है कि Rahul यह काम complete ना भी कर पाए, गरेंटी नहीं है, यहां पर आपका संभाव ना बताए, जड़े कि यह आपका possibility है, यह 100% यह true नहीं है, तो आप यहां पर assure के use करेंगे, इसी बगार से मैं तुम्हें बरोसा दिलाता हूँ, कि तुम मैं से जित जाओगे, आप guarantee तो नहीं है, बरोसा दिला रहा हूँ, ठीक है, लेकिन guarantee नहीं है, आप यहां पर use करेंगे assure का, I assure, मैं बरोसा दिलाता हूँ, तुम्हें, I assure you, मैं यू विल विन दा मैस तो मैस जित जाओगे गरंटी नहीं है जापर एस्योर की बाते हो सा है 100% true नहीं है possibility है हो भी सकता है नहीं भी हो सकती है लेकिन answer का जापर आप भी उसकरते हैं 100% true है गाईस इस परस अप समझ सकते हैं तो मैं सभी को बरुसा दिलाता हूँ कि सभी लोग अंग्रेजी सिख जाओगे कब when you work a lot when you learn English when you practice when you try to speak English guys you can speak English as well समझेगा sentence मनेगा I ensure all मैं सभी को बरुसा दिलाता हूँ that all the people will learn English इस परस आप समझ सकते हैं answer means आपका guarantee है एक दम पक्का होगा तो होगा इस परसे मैं तुम्हें बरुसा दिलाता हूँ कि मैं तुम्हें सभी पैसे दूँगा it means guarantee है 100% मैं तुम्हें पैसे दूँगा तो sentence मनेगा I ensure you that I will give you all money इस परसे आप sentence को बनाते हैं ये तो रहा आपका difference जिसमें कि आपने कई सार सीजों को सीका है so guys that's all for today